सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। दुनिया का हर शौक पाला नहीं जाता, कांच के खिलौनों को उछाला नहीं जाता। मेहनत करने से मुश्किलें हो जाती है आसान, क्योंकि हर काम तकदीर पर टाला नहीं जाता। जीवन साइकिल चलाने जैसी ही है। जैसे साइकिल को जिस प्रकार संतुलन रखने के लिए आगे चलाते रहना जरूरी होता है, उसी प्रकार जीवन में भी संतुलित होकर जीने के लिए आगे बढ़ना जरूरी होता है। जीवन तो आनंदित होकर जीने के लिए है, न कि बोझ की तरह झेलने के लिए। Aaj Ka Panchang 16 फरवरी दो हज़ार इक्कीस दिन मंगलवार, माघ मास के शुक्ल पक्ष के पंचमी तिथि सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। रेवती नामक नक्षत्र रात्रि आठ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत अश्विनी नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर तीन बजकर तीस मिनट से चार बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट से एक बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा मीन राशि पर रात्रि आठ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत मेष राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य कुंभ राशि पर रहेंगे। कर्क राशि 16 फरवरी दो हज़ार इक्कीस दिन मंगलवार। आपके सामने इन दिनों कुछ नई चीजें आई हैं। अपने सामने आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहें। पूछे गए प्रश्नों का जवाब दें। आपको अभी और भी प्रयास करने हैं और इससे आपकी तरक्की की मजबूत नींव पड़ेगी। इन सब के बीच खुद को तरोताजा करना और खुश रखना ना भूलें। दोस्तों और निकट संबंधियों के साथ संपर्कों को और अधिक मजबूत करें। आपको अवश्य ही नई उपलब्धियां प्राप्त हो सकती है। धन के निवेश पर भी अधिक ध्यान दें। इस समय लाभदायक ग्रह गोचर चल रहा है, इसका सदुपयोग करें। आज आप अपनी इच्छा शक्ति को बढ़ाकर काम से संबंधित बातों में प्रगति प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। आपको अपनी भावनात्मक बातों के बारे में अधिक जागरूकता महसूस होगी। खुद को बेहतरीन बनाने के लिए प्रयत्न आपके द्वारा बढ़ाए जा सकते हैं। जब बात मानसिक स्वास्थ्य की हो तो दूसरों की मदद लेना आपके लिए आवश्यक होगा। काम से संबंधित बढ़ते तनाव को दूर करने के लिए कठिन काम को पूरा करने की कोशिश पहले करें।
रिलेशनशिप को वक्त देने के लिए आपके आपके द्वारा प्रयास किए जा सकते हैं। शरीर में बढ़ती गर्मी तकलीफ का कारण भी बन रही है। सावधानियाँ, कभी कभी आपके व्यवहार में चिड़चिड़ापन और गुस्सा आपको अपने लक्ष्य से भटका सकता है। अपनी इन कमियों का सुधार करना जरूरी है। अपनी किसी भी योजना पर काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह पूरी जानकारी अवश्य ले लें। बात करते हैं लव लाइफ की। व्यस्तता के बावजूद आप अपने वैवाहिक जीवन को भी समय देंगे, जिसकी वजह से आपसे संबंधों में तथा परिवार में मधुर तथा सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहेगा। अच्छा, आपको अपने साथी से बहुमूल्य सलाह भी मिल सकती है। हो सकता है कि ये आपको सुनने में अच्छा ना लगे, लेकिन आप अपनी तरफ से उसे अच्छी तरह से सुनने के लिए प्रयासरत रहेंगे। यह आपके लिए काफ़ी महत्व वाली बात हो सकती है। यह वित्तीय मामला या आपकी करियर या आपके परिवार से संबंधित भी हो सकता है। आपके लिए यह जरूरी है कि इस सलाह को नज़रअंदाज ना करें, अन्यथा बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। बात करते हैं करियर की। आपका व्यवहार आज याद रखने योग्य होगा। अपने लाभ के लिए इसका प्रयोग करें। लोगों से मिलें एवं उनसे सकारात्मक बातचीत करें। एक सकारात्मक शरीर की भाषा बनाए रखें, जहां से एक नया अवसर अंकुरित हो सकता है। यह एक नई परियोजना शुरू करने के लिए एक अच्छा दिन है। अपने संगठन कौशल को याद रखें और अपने आप को व्यवस्थित रखें। किसी खास इंसान की सलाह और मदद आपके बिजनेस के लिए लाभदायक और तरक्कीदायक रहेगा। युवाओं को नौकरी संबंधित कोई बेहतरीन ऑफर मिल सकता है। ऑफिस का माहौल कुछ तनावपूर्ण रहेगा। बात करते हैं सेहत की। आज आप शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दोनों ही दोनों ही दृष्टियों में खुद को बहुत अच्छी स्थिति में पाएंगे। आपकी मानसिकता में उठान आपके काम में साफ दिखाई देगा। आप अपनी सेहत का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। आज थोड़ा सा और अधिक ध्यान रखें और बोरियत से बचने के लिए कोई फिटनेस कार्यक्रम ज्वाइन कर लें। चलते या टहलते समय किसी को साथ ले लें, आपको अच्छा लगेगा। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। आज का उपाय, आज आप हनुमान भगवान जी को नारियल चढ़ाएं, शुभ रहेगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।